ओके, सो ये क्वेश्चन जो है ये पूछा गया था Gate 2004 में। ओके, और ये क्वेश्चन जो है वो बेस्ड है ऑन डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस। तो क्या कह रहा है, a hard disk with a transfer rate of 10 megabytes per second. तो हार्ड डिस्क का transfer rate जो है वो है 10 megabytes per second is constantly transferring data to memory using DMA। तो DMA का यहाँ पे इस्तेमाल हो रहा है डेटा को मेमोरी में भेजने के लिए। Processor runs at 600 megahertz. तो जो फ्रिक्वेंसी है वो हमें प्रोसेसर की दे रखी है, तो फ्रिक्वेंसी प्रोसेसर की कितनी दे रखी है हमें, 600 megahertz. Okay, okay, and takes 300 and 900 clock cycles to initiate and complete. So initiate करने के लिए उसे चाहिए 300 क्लॉक साइकिल्स और कंप्लीट करने के लिए चाहिए 900 clock cycles. Okay, so total जो क्लॉक साइकिल्स चाहिए प्रोसेसर को वो चाहिए उसे इनिशिएट करने वाली प्लस कंप्लीट करने वाली, तो वो हो जाएंगी टोटल हमारे पास 300 प्लस 900। सो जो टोटल क्लॉक साइकिल्स लग रही हैं वो है total 1200 clock cycles. Okay, if the size of transfer is 20 kilobytes, what is percentage of processor time consumed for transfer operation? तो transfer operation के लिए कितना परसेंटेज टाइम जो है कंज्यूम हो जाएगा। तो ये हम लोग पहले जान चुके हैं कि अगर हमें टाइम जो है कंज्यूम निकालना है तो हमें यहाँ पे वैल्यू निकालनी है x upon x plus y into hundred की। ओके, तो ये वैल्यू हमें निकालनी है अभी, और ये हमें पता है कि एक्स और वाई क्या होते हैं। एक्स जो होता है वो हमारा होता है साइकिल टाइम कितना है सीपीयू का, और वाई जो है हमारा वो है data transfer time. Okay, so frequency जो है प्रोसेसर की वो हमें 600 मेगाहर्ट्ज़ दे रखी है, तो इसका मतलब वन क्लॉक साइकिल का जो टाइम होगा वो हम निकाल लेंगे यहाँ से। तो वन क्लॉक साइकिल का टाइम जो होगा वो हो जाएगा one upon frequency of processor, तो वो हो जाएगा one upon six hundred into ten raise to power six seconds. So total इतना टाइम हो जाएगा एक वन क्लॉक साइकिल का। और टोटल क्लॉक, अ, जो है वो 1200 है, तो टोटल जो टाइम लगेगा क्लॉक साइकिल टाइम जो होगा, जैसे हम कह रहे हैं एक्स, वो हमें मिल जाएगा, वो हमारा कितना हो जाएगा 1200 जितनी क्लॉक्स हैं, और टोटल इंटू वन क्लॉक में जितना टाइम लग रहा है, वन क्लॉक में कितना लग रहा है, one, one upon six hundred into ten raise power six. So ये टू टाइम्स इससे कट जाएगा और ये हमारा जाएगा 2 micro seconds. Okay, so x की वैल्यू हमारे पास आ गई है, एक्स की वैल्यू हमारे पास आ गई है 2 माइक्रो सेकेंड। ओके, सो अब हमें वाई की वैल्यू निकालनी है। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि, अ, जो डेटा है वो 10 मेगाबाइट्स पर सेकेंड की स्पीड से जो है ट्रांसफ़र हो रहा है और हमें 20 किलोबाइट्स का डेटा को ट्रांसफ़र करना है। ओके, ओके, सो हमें जो है टेन मेगाबाइट्स पर सेकेंड की स्पीड दे रखी है। सो टेन मेगाबाइट्स पर सेकेंड की हमारे पास स्पीड है और हमें ट्रांसफ़र कितना करना है? ट्वेंटी किलोबाइट्स। ओके, तो हमें ट्रांसफ़र कितना करना है? Twenty kilobytes. Okay, so ten megabytes जो है वो वन सेकेंड में ट्रांसफ़र हो रहा है, तो ट्वेंटी किलोबाइट्स जो होगा वो हमने मान लिया वाई सेकेंड में ट्रांसफ़र होगा। तो वाई कितना हो जाएगा? Twenty into ten raise power three upon ten into ten raise power six. ये टू टाइम्स यहाँ से कटेगा और ये हो जाएगा हमारा two thousand micro second. Okay, so Y आ गया हमारे पास, एक्स आ गया। अब हम टोटल इस फॉर्मूले में जो है वैल्यूज़ को पुट करेंगे। तो वाई हमारे पास टू थाउजेंड है, एक्स हमारे पास टू है, तो हमारा जो परसेंटेज जो होगा, जो ये टाइम यूज़ हुआ है वो हो जाएगा हमारा x upon x plus y into hundred. तो एक्स जो है वो टू है, so two upon two plus two thousand into hundred, और जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा zero point zero nine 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 percentage, and इसको हम अप्रॉक्सीमेटली जो है इक्वल लिख सकते हैं to zero point one percentage. Okay, so ये हमारा जो है वो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।